आज हम इस लेक्चर में IPM इन राइस के लास्ट तीन कंट्रोल मेजर्स के बारे में डिस्कूस करने वाल है क्यम कि आमे पता है में बहुशास बहुशाय कंट्रोल में डिस्टिम आजिसा साप्रिषि में जिस्टिम घुषिप्ट अर análस जनिटिक बैलोच बैलोच क्लुट्ट्रव में अल्हीं के लंटप ऑप्र अजादा मैं डिस्ति शुष्टी इन रहे बुष्ट उटल जा है लेकी आज का lecture is the end of the control measures regarding IPM in rice तो आज के एजंडा है chemical control, nematode management and rat management तो चलो अब शुरू करते हैं chemical control So you may have a doubt IPM तो integrated pest management है So why we include chemical measures in this So iska answer है basically IPM में we don't use chemical control at all क्योंकि IPM में already बहुत चारे management practices है एक pest को control करने के लिए बहुत चारे management practices है जैसे हम, sorry, biological यह हम उस कर सकते है जैसे we can use some other predators to control या हम physically control कर सकते है, mechanically, culturally ऐसे बहुत चारे practices हैं लेकिन क्यों, why Why we use chemical control इसका answer है Even though there are many control measures एक time पर the infestation will reach higher एक time पर infestation जो है It will literally cross the limits वो limits को cross करने के बाद There is no use of applying all these biological control measures Okay, limit को cross करने के बाद हमें immediately pest को रोकना चाहिए Immediately So, यह पर immediately का मतलब हमें ऐसे कुछ control measures को लेनी है Which will control यह which will kill the pest immediately So, यह immediate action जो है इसका similarity chemical Okay, so chemical control It will work fast लिए इसका work बहुत fast होगा Immediately it will kill the pest इसलिए यह we will use this chemical control only when the pest का infestation या pest का number crosses its limits Okay, हम ऐसे कै सकते है If the pest population crosses ETL Economic threshold level Okay, only at this point we will use the chemical control measures So, हम यह chemical control measures Because crop stage on every crop stage और इसका मतलब हर crop stage पे अलग-अलग diseases या अलग-अलग pest होँगे So, वो pest को control काने के लिए We will use the different chemical controls हम इसको इस टेबल में देखेंगे So, पहला इंसेक्स के बारे में देखेंगे So, इंसेक्स में राइस में बहुत चारे स्टेज़े नर्सरी, वेजिटेटिव, पानिकल इनिशिएटिंग स्टेज, फ्लावरिंग स्टेज So, इसको एके करके देखेंगे So, फर्स है नर्सरी So, नर्सरी स्टेज में गाल मेच, स्टेम बोरर यह दोनों बहुत खोमनली अकरिंग इंसेक्स है So, यह दोनों को कंट्रोल करने के लिए, जैसे गाल मेच को कंट्रोल करने के लिए, हमें कार्बो फ्यूरोन चाहिए और कार्बोसलफोन 6% और या और दे कार्बोसलफोन 25% EC Okay, next is stem borer को कंट्रोल करने के लिए, यह दोनों के लिए, जैसे गाल मेच को कार्बोसलफोन 5% के लिए, बैक्र प्लान्ट होपर, गाल मेच, राइस हिस्पा के लिए बहुत सारे इंसेक्स हैं So, we can just learn one or two as of rolly before stem borer के लिए, हम कार्बो फ्यूरोन या कार्बो फ्यूरोन या कार्टाप हाइड्रो क्लोराइट 4% ग्रैनुल्स अगर हम देखे, राइस हिस्पा, so we can spray the quinalfos 25% जल और chloropyrifos 20% EC वैसे ही के स्वाम के बारे में, spray the कार्बाइरल 10% बस, ठीक है? So, next देखते है, panical initiating stage, to booting stage So, इसमें है stem borer और leaf folder So, फिर से कार्बो फ्यूरोन और फिर से कार्टाप हाइड्रो क्लोराइट और again same, कार्टाप हाइड्रो क्लोराइट 4% ग्रैनुल्स या 50% SP So, अब देख सकते हो, यहाँ पे chemical controls जो ही है, तो repeat हो रही है कार्बो फ्यूरोन या कार्टाप हाइड्रो क्लोराइट Again, कार्बो फ्यूरोन अली या क्लोरो पाइरिफोस या कार्ब बाइरल यह तो commonly used chemical control है So, you can easily remember them Next है, पेस्ट देखेंगे, so, पेस्ट को गन्ट्रोल काने के लिए, वे लिए पेस्टिसाइट So, इसको में पेस्ट है, ब्राउन प्लांट होपर या वाइट बैक्ड प्लांट होपर Okay, so, इसके लिए विल यूज़ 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 प्रेय ओफ इमिडा क्लोपरेट और इमिडा क्लोपरेट 30.5% या 70% और फ्लावरिंग स्टेज में ब्राउन प्लांट होपर So, फ्लावरिंग स्टेज में विल यूज़ इमिडा क्लोपरेट 70% यह तो सेम है So, basically हम ऐसे कंक्लूर कर सकते हैं कि यह ब्राउन प्लांट होपर या वाइट बैक्ड प्लांट होपर को कंट्रोल करने के लिए भी यूज़ इमिडा क्लोपरेट बस, as a conclusion Okay, so next है diseases So, पहले हम फिर से revise करेंगे Sorry Okay So, insects So, insects के लिए Basically, कौन सब केमिकल्स हम यूज़ कर सकते हैं Carbofuron, Cartab Hydrochloride, Chloropyrifos, and Carbhyril So, if you remember these 4 It's more than enough What are they? Carbofuron, Carbhyril, Cartab Hydrochloride, and Chloropyrifos So, सब CCC से स्टार होरे है So, you can easily remember it So, गाल मेट Stemborer के रिए Carbofuron and Cartab Hydrochloride और Stemborer के लिए तो सेम, Rice Hispa के लिए Chloropyrifos और Panical Initiating to Booting Stage में Stemborer है So, इसके लिए Carbofuron और Cartab और Leaf Folder के लिए Cartab Hydrochloride और ये Brown Plant Hopper ये White Backed Plant Hopper के लिए विए Imidacloprid ये तो Fixed है For this Brown Plant Hopper ये White Backed Plant Hopper Okay So, next हम देखेंगे Diseases Okay So, till now we have seen the insects और इसका Control Measures So, हम देखेंगे Diseases और इसका Control Measures So, diseases के लिए बहुसाने diseases है Blast Bacterial Leaf Blight And Sheet Blight Etc. So, She, Bored Brown Rice What is this? She, Bored Brown Rice It's a trick to remember diseases Sheet Blight Bacterial Leaf Blight Okay Next So, first We'll see the Blast Okay So, Blast के लिए We use the Carbendazine And Isoprothiolan BLB कम मतलब Bacterial Leaf Blight है Okay So, ये Bacterial Leaf Blight के लिए Streptomycin Sulphate 9% Plus Tetra-Cyclin Hydrochloride 1% So, next है फिर से Blast लेके ये तो Vegetative Stage में So, Vegetative Stage Blast में Carbendazine And Isoprothiolone ये तो Repeating हैं Blast के लिए Similar So, फिर से बैक्टेरिया Leaf Blight के लिए Same This only We'll use आप देख सकते हो Strepto-Cyclin 100-150p Solution at early rooting stage Second spray if necessary before grain set And And also We should reduce the use of Nitrogen application Okay So, basically हम ये chemical methods फोलो कर रहे है लेकिन इसमे balance शुसर Fertilizers आप ये अगर एक farmer Fertilizers को युसकरन चाहते है So, he should Make sure The balance should be Next, is Sheet Blight Isके लिए Hexaconazole 5% Okay Next, is Panicle2 Booting Stage Ismay Physoblast Blast Carbendazine Prothiolin Or Bacterial Leaf Blight So, We can also राइट, we can reduce the nitrogen application and use the balanced fertilizer, next is sheath blight, इसके लिए भी सेम है, hexaconazole, next is flowering, so for it's the blast के लिए, isoprothiolone and sheath blight के लिए hexaconazole, okay, so यहाब आप देख सकते हो, the chemical controls या, chemically used insecticides हो या, pesticides हो या, पेस्टिसाइट हो या, तो repeat हो रही है, so you can easily remember them, okay, next हम देखेंगे weeds, okay, next हम देखेंगे weeds, so weeds को control करने के लिए भी बहुत सारे chemically control measures है, so अब देख साकते हो, first है apply syphilopop butyl 1, 10% EC, so इसको अमकाब अप्लाई करने है, 18-20 days after sowing in the grassy weeds, so यह syphilopop basically graphy weeds के लिए है, और हम hand weeding भी कर सकते है, और butachlor, it's like the most frequently used term, butachlor बहुत easy to remember है, so butachlor, और pretilachlor, और chlorimuran ethyl 25% WP, so इस सब को छोड़ दो, you can just remember butachlor, okay, because यह तो mostly used technical term है, so you can easily remember it, okay, next we can apply metasulfuron methyl 10% plus chloromyron methyl 10% WP, इसको, और you have to remember, metasulfuron methyl and chloromyron methyl, meta, methyl, chloromythyl, okay, so यह वीद्स के लिए है, so first is syphilopop butyl-1, butachlor, or metasulfuron methyl and chloromyron methyl, last is nematode and rat management practices, so nematode का area of infestation का पयोगो, soil, basically soil, और you can think, rat का रोल किया राइस में, राइस में, राइस में, rat का रोल है, basically warehouses, यह stored grain pest में, राइस का रोल हुआ, so rats, they will be in the storage, okay, यह कभी-कभी, we can tell, these rats, they may come into the field and start infesting, यह तो basically होगा, लेकिन इसमें दो रोल्स हैं, यह वेरहाउस में, यह stored places में, और दूसरे field में, means the rats, they will come into the soil and they just start eating all the stuff, so nematodes को control करने के लिए, basically two types of nematodes होगे, white-tip nematode or root-nod nematode, so यह white-tip nematode के लिए, we should sundry the seeds, okay, and also we can use the chemicals like Carbofuron, और next है, root-nod nematode के लिए, crop rotation बहुत आसान है, means बहुत, effective है, and also soil application of Carbofuron, 3% CG, same, white-tip nematode और root-nod nematode के लिए, Carbofuron, same है, this is the same chemical, और हम प्राक्टिस के बार में बात करें, sun drying in white-tip nematode and rotation in root-nod nematode, next है, rat management, so rat management के लिए, हम traps use कर सकते हैं, field borders में, if we use the traps, so these traps, they will like stop the entry of the rats to some extent, so trap crops को आसे कर सकते हैं, or the use of the bromodyalone, it is like a chemical, so this should be used in batch 6 weeks after transplantation, or the residual burrows may be treated with second application of this bromodyalone, so rats का बरोस जो है, इसमें, we can apply this bromodyalone, okay, so the above operations, हम रोडेंटिसाइट से कर सकते हैं, like the zinc phosphide, so इसको भी हम उसकर सकते हैं, means we can use the bromodyalone या zinc phosphide, so zinc phosphide basically rodenticide है, okay, so this is it guys, हाज हम इस लेक्चिन में, we have seen the rat management, number toad management, weed management, disease management, and insect management, so basically chemical control measure, or rat management and number toad management, so thank you for watching, if you have any queries, you can ask us on Instagram page, or you can post in the comment section, you can also download this PPT from our Telegram channel, Go for Agriculture, thank you for watching guys, take care, bye-bye! अ़रे टीसाईट सब्सवेफजर लिवेशन